Quality of your emotions defined quality of your life जैसे आपके emotions की quality होती है आपके जिन्दगी की quality भी वैसी होती है और इसी वज़े से low quality के वज़े से India is the most depressed country in the world दुनिया में सबसे ज़ाद लोग इंडिया में ही depression के सिकार है और पूरी दुनिया में 300 million से भी ज़ादा लोग depression से सफर कर रहे हैं और ऐसा क्यों होता है जब अपनी life में छोटा सा stress आ जाता है छोटा सा emotional imbalance आ जाता है तो हमारी happiness को छीन लेता है या फिर आप अपनी life में goal को achieve करना चाहते हो या अपनी life में बड़े goal बनाना चाहते हो लेकिन आपके emotions आपको goal achieve नहीं करने देते हैं या फिर आपके emotions आपको goal achieve करने से कहीं न कहीं रोक लेते हैं या फिर आप अपनी life में quality of relationship को बढ़ाना चाहते हो लेकिन आपके emotions वो करने ही नहीं देते हैं या फिर अपनी life में ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हो ज्यादा wealth build करना चाहते हो लेकिन आपके emotions कहीं न कहीं आपको रोक रहे हैं और आप अपनी life में ज्यादा productivity लेके आना चाहते हो लेकिन वो productivity इस वज़े से नहीं आ पाती है क्योंकि आपके अंदर emotional drive नहीं हो पाता है तो इसी वज़े से मैं आपके लिए दो दिनों की ये two days emotional mastery workshop लेके आया हूँ और मैं आपको invite करता हूँ आपके साथ और आपकी पूरी family के साथ जिसमें आप सीखेंगे कैसे आप stress, anxiety, depression जैसे negative emotions से कैसे अपने life में breakthrough आएं कैसे आप lockdown के fear से बाहर आएं या फिर अपनी past की painful memory को कैसे delete करें या फिर अपनी life में quality of relationship को कैसे establish करें चाहे अपनी family के साथ हो चाहे spouse के साथ हो या फिर team member के साथ हो वो technique क्या होती है better habits build करने की वो technique भी आप सीखेंगे science of achievement and setting your goals लोग अपने goal को set करते हैं लेकिन वो पूरा नहीं होता है तो वो science क्या होती है जो कि आपके goal को आपकी तरफ लेके जाएगा stress handling capacity life balancing pyramid कैसे अपनी life में balancing लेकर रखे है और इसके बाद bonus में आपको सीखेंगे कैसे आप model करके जो आपके role model है उनकी तरह अपनी life में result को achieve करका है and science of procrastination कैसे आप procrastination से बाहर हो सकते हैं and science of management your time अपने time को कैसे आप manage कर सकते हैं और बहुत कुछ सारी चीजे तो सामिल हो ये इस transforming India to live better life campaign में जो की मैं चाहता हूँ कि हर एक person अपनी quality of life को जी सके तो आपको क्या करना है आपको register करना है इस two days emotional mastery workshop में जो कि 27 और 28 जून को हो रही है और आपको क्या करना है आपको आना है बैठना है सीखना है और वो सारे proven tools and techniques में आपके साथ share करूँगा जिससे आप अपने emotion को strong करके अपनी quality of life को बढ़ा सके और कहते हैं your emotions created by the motions यानि कि जब आप अपनी action लेते है तो आपके emotion automatically create होना सुरू हो जाते है तो my dear friend यही सही समय है action लेने का अभी register करें इस two days emotional mastery workshop में आपको link description में मिल जाएगी या फिर आपको link video में मिल जाएगी आप वहाँ जाकर के तुरंत register करें सो अभी register करें इस two days emotional mastery workshop में क्योंकि मैं चाहता हूँ फिर से कोई अपने bad emotions की वज़ेस अपनी life को खत्म ना कर सके अपनी जिंदगी में हतासा को लेकर के ना आपाए चाहे वो ग्रहडी हो चाहे house wife हो चाहे parents हो चाहे family member हो या फिर student हो या parent हो या फिर corporate में people हो कोई भी person हो इस वीडियो को share कर दीजे अपने friends family member आज पास के producer के साथ अपने सदारों के साथ ताकि वो लोग भी इस मेरे इस campaign में transforming to live India better life campaign में सामिल हो करके इस इंडिया को बहतर बनाने में मेरी मदद करें वीडियो को देखने के लिए वीडियो को share करने के लिए channel को subscribe करने के लिए दिल की घहराईयों से आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं emotional mastery workshop में register right now thank you so much for watching this video